Hello students, welcome to Social Educator. आज ये Video थोड़ी सी अलग है और Video से, क्योंकि आज हम इस Video में देखेंगे कि एक टॉपर जो है वो किस तरीके से एक टॉपर बनता है, मीन्स वो कितना एफर्ट करता है अपने आंसर शीट में कि उसके जो मार्क्स हैं वो फुल आउट ऑफ फुल आते हैं। आज हम एनालाइज करेंगे एक ऐसे ही एक टॉपर के पेपर का कि उसने क्या ऐसे क्या क्या चीज़ें की जिससे उसका पेपर जो है वो बिल्कुल हटके हो गया। तो so students, if you want to get a marks you have to follow some guidelines. आप जैसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आप जो स्टार्टिंग के जो 1-1 मार्क्स के क्वेश्चन थे, ज़रूरी नहीं है आपको बहुत लॉन्ग में लिखना है, आप उतना लिखिए जितना उस क्वेश्चन में पूछा गया है। फॉर एग्जांपल आपका सेकंड क्वेश्चन है एलुवियल सॉइल के बारे में, आपने अगर लिखा ब्लैक सॉइल के बारे में और फिर एलुवियल सॉइल के बारे में, तो सिर्फ वो ब्लैक एलुवियल सॉइल का ही अंडरलाइन करके उसी को टिक करके उसी के मार्क्स दिए जाएंगे आपको। तो आपको ये ध्यान रखना है, जो क्वेश्चन में पूछा जाए आपको सिर्फ उसी का आंसर लिखना है। इसके बाद 1-1 मार्क्स आप उतने ही लिखा जितना कि आपसे पूछा जाए। इसके बाद आते हैं आपके 3 मार्क्स के क्वेश्चंस। बेटा 3 मार्क्स के क्वेश्चंस में आपको ज़्यादा से ज़्यादा 4 पॉइंट्स लिखने हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 8 में इन्होंने 1 2 3 4 4 पॉइंट्स लिखे हुए हैं, तो आपको भी यही देखना है कि बेटा जो 3 मार्क्स का क्वेश्चन है आपको उसमें एटलीस्ट 4 पॉइंट्स लिखने हैं और जो आपके आंसर्स होंगे वो पॉइंट टू पॉइंट होंगे। पॉइंट टू पॉइंट होंगे तो गारंटी है कि आपके कोई भी मार्क्स एक्स्ट्रा में नहीं कट कर सकता। आपको वही चीज़ लिखनी है जो आपसे पूछा जाए। जैसे क्वेश्चन नंबर 10 है, एडवांटेज ऑफ ग्लोबलाइजेशन पूछा गया है, तो आपको एडवांटेज ऑफ ग्लोबलाइजेशन में आपको इसके 3 पॉइंट लिखे हुए हैं, लेकिन 3 पॉइंट्स आप देखिए कितने बड़े लिखे हुए हैं। अगर आप 4 पॉइंट्स लिख रहे हो तो इसमें छोटे भी चल जाएंगे, लेकिन अगर आप 3 पॉइंट्स लिख रहे हो तो आप उसको एटलीस्ट लेंथ उसकी 4 to 5 में 1 पॉइंट आना चाहिए आपका। अब आपको किसी भी पेपर में आपको एक या दो क्वेश्चन ऐसे ज़रूर मिलेंगे जिसमें आपका डिफ्रेंशिएट पूछा जाता है कि आपको डिफ्रेंशिएट बताना पड़ेगा, चाहे प्रिमिटिव सबसिस्टेंस का एंड कमर्शियल फार्मिंग का हुआ, चाहे आपका एलुवियल सॉइल का हो गया, चाहे वीट एंड राइस का हो गया, चाहे किसी भी तरीके का डिफ्रेंशिएट होगा, चाहे कमिंग टुगेदर या होल्डिंग टुगेदर का होगा। आपको डिफ्रेंशिएट करने के लिए बीच में एक लाइन करनी पड़ेगी और उसके बाद आपको अपना आंसर लिखना पड़ेगा। ओके स्टूडेंट्स, ये आपका देखो आप कितने अच्छे से 4 पॉइंट्स लिखे हुए हैं, तभी इसको फुल मार्क्स मिले हुए हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 12 में भी उन्होंने 3 मार्क्स बहुत अच्छे से लिखे हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 13 में भी 4-5 मार्क्स के क्वेश्चन है ये। 5 मार्क्स के क्वेश्चन में एटलीस्ट आपको इतना तो लिखना पड़ेगा कि आपको मार्क्स अच्छे से मिल जाए। अब अगर आपका मान लो एक तो कटिंग नहीं करनी है बेटा, अगर आपने कहीं कटिंग कर भी दी है तो आपको उसको बहुत ही स्मार्टली उसको हैंडल करना है, मीन्स थोड़ा बहुत कट करके आपको उसके बारे में लिखना है। अगर आपने कोई आंसर लिखा है और आपको उसकी पॉइंट्स जो है वो बाद में याद आ रहे हैं तो आप एरो करके ऐसे भी लिख सकते हो जैसे इन्होंने लिखे हैं। आपको अगर किसी के पॉइंट याद आ गए। एक चीज़ ज़रूर याद रखिए बेटा, 10th class का जो पेपर आप CBSE का जो आप दोगी वो आपका एक फ़ाइनल पेपर होगा, उसके बाद आपको 10th का उस सब्जेक्ट के बारे में लिखने का कभी मौका नहीं मिलेगा। तो आप वो लिखो जितना आपको उस सब्जेक्ट के बारे में, जितना उस टॉपिक के बारे में आपको नॉलेज है, आपको उतना ही पूरा का पूरा लिखना है ताकि आप अपना बेस्ट दे सको।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप फ्लो चार्ट भी यूज़ कर सकते हो। जैसे आपका हॉरिजेंटल है, अगर हॉरिजेंटल में आप जैसे यहाँ पे ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट लिख दिया, आप यहाँ पे लेजिस्लेचर लिख दो, फिर यहाँ एग्जीक्यूटिव के बारे में, फिर यहाँ जुडिशरी के बारे में, आप ऐसे भी आप पूरे पेपर को आप ऐसे मेंशन कर सकते हो आप। इसके अलावा आप देखो वर्टिकल का भी आपको ना पूरा इस तरह से लिखा हुआ है। अब डिफरेंट कम्युनिटी के बारे में, अब ये देखो इसमें कहाँ मार्क्स कटने की है, जो आपको लग रहे हैं कि वो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है आप उनको पेंसिल से अंडरलाइन कर सकते हो। आपको ब्लू पेन का ही यूज़ करना है और सिर्फ पेंसिल का यूज़ करना है, ब्लैक पेन का यूज़ नहीं करना है, ना CBSE allow करती है ब्लैक पेन का यूज़ करना। इसके अलावा आपको क्वेश्चन बहुत अच्छे से देखना है। अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जा रहा है, अगर आपके वीट के बारे में कुछ पूछा जा रहा है तो आप उसमें वीट के बारे में लिखोगे, राइस के बारे में नहीं, क्योंकि एग्जामिनर को पता है कि उसको क्या चेक करना है। अगर आप कहते हो कि यार मैं तो पूरे शीट भर कर आया था फिर भी मुझे मार्क्स नहीं मिले, तो शीट भरने से कभी मार्क्स नहीं मिलते हैं। मार्क्स मिलते हैं जो पॉइंट टू पॉइंट आप चीज़ें लिखते हो, जो स्मार्टली आप चीज़ें लिखते हो। एक आंसर को आप लिखते हो पैराग्राफ में और सेम उसी आंसर को दूसरा बच्चा लिखता है पॉइंट्स में। तो बेटा आप खुद ही डिफरेंस देखना, जो पॉइंट्स में जो लिख रहा है ना पॉइंट टू पॉइंट, क्योंकि CBSE भी जो चेकिंग करती है वो पॉइंट टू पॉइंट चेक करती है। मीन्स आपका जैसे एक पॉइंट ठीक है उसका 1 मार्क्स, फिर दूसरा पॉइंट ठीक है उसका 1 मार्क्स। तो आपको इसी तरीके से अपना पूरा पेपर हैंडल करना है। देखिए आपका किस तरह से सब पॉइंट्स के साथ है आपका ये आंसर।
अब ये क्वेश्चन आपका 5 मार्क्स का है तो आपको 5 मार्क्स के हिसाब से उतना ही लिखना है। अगर 5 मार्क्स का क्वेश्चन है तो बेटा आपको 6 पॉइंट्स लिखने हैं, 6 या 7 पॉइंट्स है तो गारंटी है आपके कोई मार्क्स नहीं कट करेगा। ऐसे ही 21 क्वेश्चन है, ऐसे 21 क्वेश्चन में देखो इससे पॉलिटिकल पार्टी कंटेस्ट इलेक्शन, ये इसको कितने अच्छे से लिखा हुआ है। आप इसको पेंसिल से अंडरलाइन करेंगे आप तो कितना अच्छे से रिप्रेजेंट कर पाओगे आप अपने आंसर को। अगर आप विद फ्लो चार्ट 5 मार्क्स के क्वेश्चन में आप कोशिश कीजिएगा कि आप फ्लो चार्ट के साथ अपना आंसर लिखो तो आपके मार्क्स कटने के कहीं भी कोई भी चांसेस नहीं होते। आप ये देखोगे कोई जितने भी 5 मार्क्स के क्वेश्चन हैं इन्होंने सभी क्वेश्चन में एटलीस्ट 6 पॉइंट्स लिखे हुए हैं। तो आपको भी ऐसे ही पेपर रिप्रेजेंट करना है अपना, और आप भी इन्हीं स्टूडेंट्स में से ही आते हो बेटा। अगर आप ज़रूरी नहीं है जो टॉपर स्टूडेंट होते हैं वो बहुत अलग से चीज़ें लर्न करते हैं या वो पूरे दिन पढ़ते हैं, वो अपना जो पेपर होता है वो स्मार्टली हैंडल करते हैं। आपको भी वही चीज़ करनी है, आपको भी अपना जो पेपर है वो स्मार्टली आपको अटैम्प्ट करना है, तो आपके कहीं भी कोई भी मार्क्स कटने के चांसेस नहीं होते। ये देखो, यह इसका लास्ट पेज था। इसके बाद आता है आपका मैप की टर्न। तो बेटा मैप में जो आपको करना है, मैप में जहाँ भी जो आंसर है उसके आगे जैसे अगर आपका ABCD में दिया हुआ है तो आपको एक तो मेंशन करना है, दूसरा आपका जहाँ पे भी आंसर है आप कोशिश कीजिएगा बेटा एरो लगाकर आप आंसर, मैंने उसको फाड़ कर उसके अंदर लगाया ही नहीं, तो मेरे उसमें जो 6 मार्क्स थे वो तो मेरे ऐसे कैसे ही कट गए।
मुझे आज भी याद है, अगर मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊँ, जब मैं 10th class में थी तो हम लोगों के जब एग्ज़ाम होते थे तो हमें भी ऐसे ही क्वेश्चन पेपर के अंदर ही मैप दिया जाता था। तो मैंने ये गड़बड़ की थी, मैंने पूरा एग्ज़ाम में अपने आंसर क्वेश्चन पेपर में ही पूरा जो मैप था वो पूरा फिल कर लिया था और फिल करके मैंने उसके बाद उसको लगाया नहीं, मैंने उसको फिल किया और मैं अपने साथ उसको घर ले आई। तो मेरे उसमें जो 6 मार्क्स थे वो एज it is cut हो गए थे। तो आप लोग ये गलती मत करना बेटा, अगर आप मैप फिल करते हो, आप मैप फिल कर कर उसको फाड़ना है आपको क्वेश्चन पेपर में से, उसको अटैच करना है। तो ये है आप लेके कि कुछ टिप्स जिससे आप सोशल साइंस में बहुत अच्छे मार्क्स अचीव कर सकते हो। तो I hope आपको ये Video पसंद आई हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हर चैप्टर के एक लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से नोट्स एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप वहाँ से ले सकते हैं। Okay, thank you, bye bye.